हेलो एवरीवन, तो आज से इस वीडियो में हम चर्चा करने वाले हैं कृषि पर्यवेक्षक भर्ती परीक्षा 2020 से 21 के बारे में, जिसमें हम जानेंगे कि आपकी जो भर्ती परीक्षा आने वाली है कृषि पर्यवेक्षक, इसमें आपके लिए क्या आयु सीमा रखी गई है, क्या आपकी शैक्षणिक योग्यता होनी चाहिए, कितने पद आने की संभावना है, इसके साथ साथ क्या आपका सिलेबस रहेगा और कितनी आपकी कट ऑफ जा सकती है और क्या आपकी एग्जाम फीस रहने वाली है। तो इन सभी चर्चा करेंगे हम इन सभी बिंदुओं पर। तो बस आपको कुछ नहीं करना है, बस इस वीडियो आप पूरा देख लीजिए, आपके ये सभी जो डाउट है, ये सभी जो क्वेश्चन है, ये क्लियर हो जाएंगे इस एकमात्र वीडियो से। ठीक है, इससे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले जो भी नई स्टूडेंट है वो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हमारे इस चैनल पर एग्रीकल्चर से रिलेटेड डेली वीडियोस आती रहती है और डेली क्लासेस आपके लिए ऑर्गेनाइज की जाती है। ठीक है, तो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो पास का बेल आइकन आएगा तो इसे ऑल पर जरूर दबा दे, जिससे जब भी हमारी कोई नई वीडियो अपलोड की जाए तो उसका नोटिफिकेशन आपको साथ साथ मिलता रहे। ठीक है, तो चलिए आज की वीडियो को स्टार्ट करते हैं, आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो सबसे पहले हम जानेंगे कि जो आपकी कृषि पर्यवेक्षक 2020 से 21 की संभावित पद है वो कितने हैं। तो याद रखिएगा, अगर हम बात करते हैं स्वीकृति पद, मतलब जो आपकी स्वीकृति मिली है कितने पदों के लिए, वो मिली है 940 पदों के लिए। लेकिन अगर हम बात करते हैं लेटेस्ट डाटा के अकॉर्डिंग, तो जब ये पोस्ट 940 पोस्ट वित्तीय विभाग में गई, उसके बाद में जो अट्ठावन पोस्ट है टीएसपी एरिया की, इसे कम कर दी गई है, इसे घटा दिया गया है। और अब जो लेटेस्ट डाटा के अकॉर्डिंग आपके स्वीकृति पद है वो कितने हैं, याद रखिएगा आठ सौ बयासी। कितने हैं टोटल पोस्ट रिसेंटली डाटा के अकॉर्डिंग वो है आठ सौ बयासी पोस्ट है। ठीक है, ये तो ही कि जो आपकी संभावित पद है, ठीक है, एक्सपेक्टेड जितनी भी आपके पद आने वाले हैं उनकी बात। अब हम बात करते हैं कि जो आपकी प्रोसेस रहेगी, यानी कितनी आपकी एज लिमिट चाहिए, कितनी आपकी क्वालिफिकेशन होनी चाहिए, क्या क्या आपका सिलेबस रहा है, या फिर आपकी जो एक्सपेक्टेड कट ऑफ है वो कितनी रही है, तो इन सभी को यहाँ पर हम क्लियर करेंगे। ठीक है, तो सबसे पहले हम जान लेते हैं कि जो आवेदन शुल्क है, मतलब जो आपकी एग्जाम फीस लगती है, ये हम बात करेंगे 2018 के अकॉर्डिंग। ठीक है, तो 2018 में जो आपके फॉर्म भरे गए थे उसमें जो आपकी आवेदन शुल्क थी, मतलब एग्जाम फीस, वो जनरल के लिए थी साढ़े चार सौ रुपये। अगर हम बात करते हैं ओबीसी और एमबीसी के लिए तो इनके लिए थी साढ़े तीन सौ रुपये। और अगर हम बात करते हैं एससी, एसटी और पीएच, तो इन सभी के लिए ढाई सौ रुपये रखी गई थी एग्जाम फीस। अब यहाँ पर एग्जाम फीस ये बढ़ भी सकती है और घट भी सकती है, इसका कोई आपको जो लेटेस्ट नोटिफिकेशन है उस पर आपको इसका पता चल जाएगा। ठीक है, तो इसकी आप टेंशन मत लीजिए। ओके, यहाँ पर पीएच का मतलब है जो फिजिकल हैंडीकैप्ड है तो उनके लिए भी ढाई सौ रखी गई थी। ठीक है, नेक्स्ट जानकारी हम बात करते हैं। तो नेक्स्ट में आपका जो बार बार क्वेश्चन आता है वो पूछा जाता है कि हमारी एजुकेशन क्वालिफिकेशन, मतलब जो सुपरवाइजर जो वैकेंसी है इसके लिए हमारी जो क्वालिफिकेशन है ये होनी क्या चाहिए। तो इसके लिए या तो आप ten plus two with agriculture, मतलब आपने जो ट्वेल्थ की है वो एग्रीकल्चर से होनी चाहिए, या फिर आपके पास बीएससी एग्रीकल्चर की डिग्री होनी चाहिए, या फिर बीएससी हॉर्टिकल्चर की आपके पास डिग्री होनी चाहिए। ये तीनों एलिजिबल है जो कि फॉर्म फिल कर सकते हैं, आपकी जो एग्जाम है ये दे सकते हैं।
ठीक है, इसके बाद में हम जानते हैं कि Agriculture Supervisor एग्जाम देने के लिए कौन कौन से स्टूडेंट एलिजिबल है या फिर कौन कौन कैंडिडेट इस एग्जाम के लिए एलिजिबल होंगे। तो याद रखिएगा जिनकी एज लिमिट मतलब जो आयु सीमा है ये Agriculture Supervisor के लिए रखी गई है 18 साल से 40 साल तक। मतलब जितने भी स्टूडेंट है जिनकी सबसे कम उम्र 18 साल और सबसे अधिक उम्र 40 साल है, वो सभी स्टूडेंट इस परीक्षा के लिए एलिजिबल है जो Agriculture Supervisor की परीक्षा को दे सकते हैं। ठीक है, इसके साथ साथ याद रखिएगा जो अधिकतम आयु सीमा है इसमें छूट भारत सरकार के नियमानुसार दी जाती है, पाँच या दस साल तक आपको दे सकते हैं, वो कैटेगरी अकॉर्डिंग दी जाती है। लेकिन जो सबसे कम उम्र है मतलब 18 साल आपकी होनी ही चाहिए। ठीक है, इसमें कोई छूट नहीं होती है किसी भी कैटेगरी को, तो आपकी जो साल है ये मतलब उम्र है ये 18 साल होनी चाहिए मिनिमम। ठीक है, मैक्सिमम में छूट मिलती है वो भारत सरकार के द्वारा दी जाती है कि आपको पाँच साल की मिलती है या फिर दस साल की। ठीक है, तो ये हुई बात एज लिमिट की। अब हम जानते हैं कि जो आपकी एक्सपेक्टेड कट ऑफ है, मतलब आपकी जो 2018 में जो कट ऑफ रही थी Agriculture Supervisor के लिए वो कितनी रखी गई थी। ठीक है, तो उसके बारे में यहाँ पर हम जान लेते हैं। तो अब हम जानते हैं कि Agriculture Supervisor 2018 में जो फाइनली आपकी कट ऑफ थी ये कितनी रखी गई थी। ठीक है, तो अब आप इसका स्क्रीनशॉट भी ले सकते हो या फिर जो आपकी इसकी पीडीएफ है ये मैं आपको ग्रुप में प्रोवाइड करवा दूंगा, तो आप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हो। लिंक मैं डिस्क्रिप्शन डाल दूंगा, तो वहाँ से आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं 2018 में जो कट ऑफ रखी गई थी ये जनरल मेल के लिए, तो जनरल मेल के लिए रखी गई थी 241, जनरल फीमेल के लिए रखी गई थी 235। अगर हम बात करते हैं ओबीसी मेल, तो ओबीसी मेल के लिए 240, ओबीसी फीमेल के लिए दो सौ उनतीस, एमबीसी मेल के लिए 224, एमबीसी फीमेल के लिए एक सौ तिरासी, एसटी मेल के लिए 218, एसटी फीमेल के लिए एक सौ पचानवे, एससी मेल के लिए 216 और एससी फीमेल के लिए एक सौ तिरानवे अंक रखे गए थे। लेकिन अगर हम बात करते हैं जो टीएसपी एरिया है तो उसके लिए, तो याद रखिएगा जो टीएसपी एरिया है उसकी जो कट ऑफ रखी गई थी 2018 में वो रखी गई थी जनरल मेल के लिए 200, जनरल फीमेल के लिए एक सौ चौंसठ, एस सी एम मतलब एस सी मेल के लिए एक सौ सतहत्तर और एस सी फीमेल के लिए एक सौ चौंतीस। ठीक है, ये थी आपकी टीएसपी। अब टीएसपी में आते कौन से हैं जो कि यहाँ डूंगरपुर और बांसवाड़ा क्षेत्र से बिलोंग करते हैं, मुख्यतः वो क्षेत्र यहाँ पर रखे गए हैं। ठीक है, टीएसपी एरिया के लिए, तो इसके लिए आपके लिए अलग से कट ऑफ रखी गई थी, यहाँ पर आप देख सकते हो। इसके बाद में हम जानते हैं कि आपकी जो सब्जेक्ट है मतलब Agriculture Supervisor में कौन कौन से सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चन आते हैं, कितने अंक के होते हैं और ये कितना बड़ा आपका सिलेबस होता है। ठीक है, तो उसके बारे में हम जान लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हो, ठीक है, यानी सबसे शॉर्ट जो सिलेबस होता है वो Agriculture Supervisor का ही होता है। अब वो कैसे, तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि जो आपका हिंदी वाला जो पोर्शन है, मतलब जो आपकी हिंदी सब्जेक्ट है, इसमें केवल व्याकरण वाला जो पोर्शन है उससे आपके पंद्रह क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और वो कितने अंक के होते हैं, वो होते हैं पैंतालीस अंक के होते हैं।
ठीक है, याद रखिएगा केवल व्याकरण वाला पोर्शन, जैसे कि व्याकरण में कौन कौन आते हैं, जैसे कि संधि हुआ, समास हुआ, पर्यायवाची हुआ, एक शब्द हुए, ये सब वाले आपको केवल व्याकरण में देखने को मिलेंगे। ठीक है, और व्याकरण वाला एक शॉर्ट पोर्शन है जिसे आप कुछ ही टाइम में क्लियर कर सकते हो, जैसे कि पंद्रह दिन में भी आप इसे क्लियर कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, हिंदी वाला पोर्शन बिल्कुल शॉर्ट है, इसके आपको पंद्रह क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो कि पैंतालीस अंक आपको परीक्षा में देते हैं। अब हम बात करते हैं राजस्थान जी की, तो राजस्थान जी के में सामान्य ज्ञान, इतिहास और संस्कृति, इन तीनों से पच्चीस क्वेश्चन पूछे जाते हैं और जो कितने अंक के होते हैं वो होते हैं पचहत्तर अंक के होते हैं, जो कि आपको पचहत्तर अंक पचहत्तर मार्क्स देते हैं। लेकिन अगर हम बात करते हैं सुपरवाइजर एग्रीकल्चर के लिए, ठीक है, एग्रीकल्चर के लिए, तो एग्रीकल्चर में आपकी जो तीनों सब्जेक्ट है, जैसे कि एग्रोनॉमी हुआ, हॉर्टिकल्चर हुआ और एनिमल हस्बेंड्री हुआ, तो इन तीनों सब्जेक्ट से आपकी ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। याद रखिएगा केवल एग्रीकल्चर वाला जो पोर्शन है इससे आपके साठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। वो कैसे? एग्रोनॉमी के बीस क्वेश्चन, हॉर्टिकल्चर के बीस क्वेश्चन, एनिमल हस्बेंड्री के बीस क्वेश्चन। तो आपके सबसे इजी सब्जेक्ट है, सबसे इजी पोस्ट है। याद रखिएगा ये एग्रीकल्चर जो सुपरवाइजर जो एग्जाम है ये सबसे कॉमन एग्जाम है, क्योंकि आप अगर एग्जाम भी फाइट कर लेते हो तो आपका सिलेक्शन पक्का है। अब वो कैसे? क्योंकि याद रखिएगा अगर आपने एग्रीकल्चर सुपरवाइजर एग्जाम भी अगर फाइट की, मतलब क्रैक किया, जैसे ही आपने एग्जाम, उसके बाद में आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होता है और उसके बाद में आपको जस्ट ज्वाइनिंग दे दी जाती है। तो इससे अच्छा आपके लिए गोल्डन चांस नहीं आ सकता, तो इस वैकेंसी को बिल्कुल भी मिस नहीं करना है। तो अगर आपने अभी से तैयारी नहीं स्टार्ट की है तो जल्दी से कर दीजिए। और इसके साथ साथ आपके लिए एक खुशखबरी है कि हम एग्रीकल्चर सुपरवाइजर की स्पेशल क्लासेस आपके लिए ऑर्गेनाइज करेंगे। एग्रीकल्चर की इवनिंग तक आपकी स्टार्ट कर दी जाएगी। और अगर हम बात करते हैं राजस्थान जीके के लिए, तो राजस्थान जीके के लिए हम कुछ टाइम बाद में आपकी जो क्लासेज है ये स्टार्ट कर दी जाएगी। ठीक है, तो अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जो पास का बेल आइकन आएगा तो इसे ऑल पर जरूर दबा देना। ठीक है, इसे दबाना मत भूलना। तो जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ऑल पर दबाइए नोटिफिकेशन को, जिससे कि हमारी जब भी कोई नई वीडियो अपलोड की जाए तो आपको नोटिफिकेशन साथ साथ मिलते रहे। ठीक है, तो अगर आपको जानकारी पसंद आई तो वीडियो को लाइक कीजिए, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जाइए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।